गाइस मैं शेयर करूंगी बेसन की बहुत ही चटपटी और अलग recipe. तो चलिए recipe शुरू करते हैं। Hello guys, welcome to my channel Reetu ki duniya, हर हर महादेव। तो गाइस मैंने ली है चार प्याज जिसको मैंने छील लिया है। इन्हें हम छील लेंगे और छीलने के बाद ये लिया है चॉपर, इसमें मैं कट कट करके डाल लूँगी सभी प्याज को। इससे जो है बहुत ही आसान तरीके से चॉप हो जाती है प्याज और न ही आंखों में आंसू आते हैं। तो हमें इसमें काट के डाल लेना है और इसे ढक के इसे चॉप कर लेना है। तो गाइस ये देखिए हमारी जो प्याज है वो अच्छे से बारीक बारीक कट गई है। अब इसे हम एक बर्तन में खाली कर लेंगे। और हाँ गाइस, अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे कि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आपको ऐसी नई नई recipe वीडियो देखने को मिल सके। और recipe अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करें। तो ये देखिए मैंने प्याज को चॉप कर लिया, उसे हम साइड रख देंगे। अब हम लेंगे तीन से चार टमाटर, इन्हें भी हम इसमें चॉपर में डाल के बारीक बारीक काट के और इसकी हम एक प्योरी बना लेंगे। हम जब इसमें कर लेते हैं तो हमें मिक्सी की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये देखिए ये भी मैंने बारीक कट कर लिया है। अब इसमें मैंने दो से तीन हरी मिर्च को भी काट के रख दिया है। तो चलिए गैस पे चढ़ा देते हैं कढ़ाई, उसमें डाल देंगे हम तेल। और तेल डालने के बाद अब इसमें हम आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरे को हमें अच्छे से भून लेना है, जीरे को एकदम ब्राउन कलर का कर लेना होगा। गाय यकीन मानिए ये जो सब्जी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इसे एक बार बनाएंगे ना तो आप इस recipe को बार बार ट्राई करेंगे और मेहमान आए घर में तो आप उसको भी बना के दे सकते हैं। तो ये देखिए प्याज इसमें मैंने डाल दी है और प्याज को भी हमें ब्राउन कलर का भून लेना है, क्योंकि प्याज हमारी जो अच्छे से भुन जाएगी तो तभी हमारा जो सब्जी में टेस्ट आएगा वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो ये देखिए चार से पाँच मैंने लाल साबुत मिर्च भी डाल दी है और आज बहुत ही अच्छी टेस्टी सब्जी बनेगी। तो ये देखिए अब इसमें हम टमाटर भी डाल देंगे। प्याज जो है हमारी अच्छे से भुन गई है, इसे हम चला लेंगे। अब इसमें हम आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच से कम हल्दी डाल देंगे और नमक हम इसमें स्वाद अनुसार डालेंगे और इसे चला लेंगे। हमें इसे मसाले को अच्छे से पकाना होगा। इसे हमें धीमी आंच पर पकाना है। तो ये देखिए इस तरीके से पकाना है और देख सकते हैं आप कितना अच्छा हमारा जो ग्रेवी है वो कितना अच्छा कलर आया है। तो अब इसमें हम एक गिलास पानी डाल देंगे और पानी डालने के बाद अब इसे हम ढक के छोड़ देंगे, जिससे कि ये अच्छे से पक जाए। और तब तक हम बेसन को रेडी कर लेते हैं। इसे हम धीमी आंच पे पकने देंगे। तो ये हमने लिया है एक कटोरी से कम बेसन, इसमें मैंने डाल दिया है एक चौथाई चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच हल्दी और एक चौथाई चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर और इसमें डाल देंगे हम आधा चम्मच कसूरी मेथी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी जो है नमक अच्छे से मिल जाए। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से इसका आटा गूंथना होगा हमें, जैसे हम रोटी का आटा गूंथते हैं। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से इसे गूंथ लिया है। ये हल्का सा हाथ पे जो है बेसन चिपकता है तो आपको हल्का सा इस पर ऑयल लगा लेना है, यानी तेल लगा लेना है। तो इस तरीके से हमें गूंथ लेना है। अब हम गैस पर रखेंगे, एक कढ़ाई ले सकते हैं या आप भिगोना ले सकते हैं या आप कोई पैन ले सकते हैं। मैंने ये पैन लिया है जिसमें मैंने एक से डेढ़ गिलास पानी डाल के पानी को गर्म कर लिया है। अब इसमें हम छोटे छोटे पीसेस करके, यानी छोटी छोटी बॉल बनाएंगे बेसन की और इसमें छोड़ते जाएंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी सब्जी बनके तैयार होगी। आप एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई करना। तो इस तरीके से हम सभी बेसन की बॉल बना के गोल गोल इसमें डाल देंगे और इसे हमें अच्छे से उबाल लगा लेना है इसमें, यानी इसे पका लेना है। तो ये देखिए पानी में खूब अच्छे से उबाल आ गया है और जो हमारी ये बेसन की बड़ी ये भी अच्छे से पक के तैयार हो गई है। अब इसे हम नीचे उतार लेंगे और ये एक्स्ट्रा पानी इसका सब निकाल देंगे। तो ये देखिए हम अपनी ग्रेवी को भी देख लेते हैं, जो हमारी ग्रेवी है वो अच्छे से पक गई है। अब इसमें हम जो हमारी वो बेसन की बड़ी थी उनको पानी निकाल लेने के बाद अब इसमें हम इसको छोड़ देंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब इसे हमें चला लेना है और इसे पाँच से सात मिनट पका लेना है इसमें डालने के बाद। अब इसमें हम कसूरी मेथी डाल देंगे और इसे चला लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से पक के तैयार हो गई है हमारी सब्जी। और इसमें अब हम थोड़ा सा कटा हुआ धनिया भी डाल देंगे। तो गाइस घर में कोई सब्जी ना हो तो आप इस तरीके से सब्जी बना के मेहमानों को भी दे सकते हैं और खुद भी बना के खा सकते हैं। तो आपको recipe कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।